दिल्ली के उत्तर पश्युम लोग सबस सीट से टिकर न मिलने से नाराई बिजेपी के सांसद उधित राज ने आखिरकार कांगरेस का दामन ठाम लिया बुद्वार को कांग्रेस सद्यक्ष राहूल गांधी की मौजूदगी में सांसत उधितराज ने कांग्रेस पार्टी को जोईन कर लिया पार्टी उत्रों के मुताबिक उद्यतराज ने बुदवर को सुभे कांग्रिस सद्ध्यक्ष रहुल गांदी से मुलाकात की, जिन्होंने पार्टी में उनका स्वागत किया है। कांग्रेस द्वारा आयोजित प्रस कांफरेंस में उधित राज ने बिजेपी पर जम कर हमना बोला और आरोप लगाया कि बिजेपी एक दलित गुरोधी पार्टी है उधित राज ने आगे कहा कि बिजेपी पिछड़ा गुरोधी पार्टी है उन्होंने ये भी कहा कि साल 2014 क आसपास ही वे कांग्रिस पार्टी जोईन करना चाहते थे पिछले लोगसभा चुनाओं में उत्तरपश्यम दिल्ली सीट से भाजपा की ठिकट पर सांसत बने राज को इस बार ठिकट नहीं मिला है जिसके बाद से वे खुल करना राज की जाहिर कर रहे थे गोड़ तलब है कि भाजपा ने इंडियन जिस्टिस पार्टी के इस पूरू प्रमुक को लोगसभा चुनाओं के लिए इस बार ठिकट नहीं दिया है भाजपा ने उनकी जिगए गायक हंस राज हंस को ठिकट दिया है ऐसे में एक सवाल है कि कांग्रिस पार्टी आखरकार पुदित राज को किस लोगसभा सीट से इस बार चुनाओं लड़वाती है आएम आपको सीदे प्रेस कांफिरंस की तरब लेकर चल रहे हैं जहां पर पुदित राज भाजपा पर हमला बोर रहे है कांग्रिस में मैं 12-14 से ही आना चाहता था राहूल जी इस बात को जानते हैं पर सितियां इसी रही हूँ मैं उन लोगों में इस नहीं हूँ कि कोई चीज मैं जूट बोलूँ अगर बीजेपी टिकट वहां से देती तो मैं वहां से लगता है लेकिन इसके वज़े से एक बहुत बड़ी चीज निकल कर कि देश में आई कि बीजेपी कितना दलित भी रोधी है इंडिया टुडे ग्रूप ने सेकेंड बेस्ट मेंबर अब पार्लमेंट परफार्मेंस में रेट किया फ्रेम इंडिया एसिया पोस्सर्वे ने बेजोड सांसद और स्रेश सांसद का खिताब दिया बीजेपी में एक प्रचार है कि हाँ सब को न्याए मिलता है कारिकरताओं को उस हथियार से बड़ा धांस जमाते हैं कि इंटर्नल सर्वे जो कहेगा होगा यह इंटर्नल सर्वे इननों चार पांच उजेंसिया हायर करी हैं उसमें भी दिल्ली में मोस्ट पापुलर और विनिंग सीट वही निकल के आ रही थे इनके पास क्लियर कट एक ही सीट निकल के आ रही थे नार्थ वेस्ट आप चक कर लिजे इनके इंटर्नल सर्वे को अगर गलत निकल जाएं तो भी इनोंने मेरा टिकट काटा वजय यह है कि 2 अपरेल 2018 को जब दलित सडकों पर आये भारत बंद किया तो मैंने उनका समर्थन किया अट्रोसिटी जब खत्म किया गया रहता और वस्टर पॉइंट तो मेरी गलती यही थी कि मैं गूंगा बहरा नहीं था वहां पर वहां गूंगा बहरा अगर कोई रहे तो उसको प्राइम मिनिस्टर भी बना सकते हैं कि बीजेपी आरेस्ट प्राइम मिनिस्टर भी बना सकती मैं उधारन के साथ कि 20 मई 2014 को मानिनी रामनात को बिंग जी बायो डाटर लेकर कि मेरे हाई इसके चस्म दीजगवाद बीजेपी के स्सी एस्टी मोर्चा के एक विबेक सोनकर हैं वो हैं वो आया करके मैं चंबर में बैठा था कहा कोबिंग जी खड़े हैं हम कहा लाईए भाई मैं जानता था उनको तो उन्होंने कहा भाई साब मेरा भी कुछ कराईए कोबिंग जी को इस लायक भी नहीं समझा था 2014 में कि उनको टिकट देते जब क्यों टिकट चाहा रहे थे तो चुप रहने का इनाम देखा आपने राश्पती और मैं चुप रहता तो हो सकता था मुझे प्राइम मिनिस्टर कभी न कभी बना देते और दूसरी बात है कि हर मुद्दे पर उठाए हो यह नहीं कि मैं आडियोलजकली कोई कंप्रमाइज किया हूं 10-15 बार पार्टी के स्टैंड के खिलाब गया हूं अम मैं इनका यह बताना चाहता हूं कि जिसको घूम करके पूरे देश में दलितों को प्रचार करने प्रचार करके भोट ले रहे हैं यह कह रहा है कि हम तो दलितों को नौकरी देने वाला बनाएंगे तो इस्टैंड़ इंडिया में एक प्रावधान इनों ने रखा कि हर बैंक से एक सवा लाख बैंक की ब्रांचे से इंडिया में हैं एक दलित को लौन मिलेगा ताकि वो दलित रोगों को रिक्रूट कराएं और जाब दे खुद आगे बढ़े और एक महिला को इन्डियन एक्स्प्रेस के सर्वे की हिसाब से केवल 6% लेकि अभी वही प्रचार कर रहे हैं कि हम तो रोजगार बनाने वाला बता दिया दलितों को ये केवल 6% अर्थात या पूरा प्रपोगंडा और धोखा है